यह देखे दोस्तों मैं आपको सेक्टर 9 के बैक साइड में आपको लेके जारा हूं दिली मुंबई एक्सप्रेसर रोड के उपर यहां पर आप देख रही हैं यह जो 1.79 क्लोमेटर का एलिवेटेड रोड बननी है उसका आल्मोस्ट पायर कैप तक का काम हो गया है आपर और इसके बढ़ गडर लांचिंग का काम होना है जो कि जो यह आदानी का पेटोल पंप है गया स्टेशन है इसके आगे जाकर इसमें काम शुरू हो गया है वहां पर भी बहुत ही अच्छा द्रिश्य लग रहा देखे जैसे पर दर एक लाइन में सारे और इतना लंबा रस्ता यह 1.79 किलोमेटर का जो एलिवेटेड रोड है यह इस इंडियना पेटोल पंप के बैक सेट के बीटीप का पूल है वहां से शुरू हो कर और यह सेक्टर नाइन तक जाएगा सेक्टर नाइन जहांबे सर्वद्य होस्पिटल है वहां तक यह पूरा होगा यह वाला एरिया स्ट्रिक्चर लगाते हैं वह उसा काम हो गया महाँ पर आपको यह देखे मैं आपको यह बैक सेट वाला एरिया जो बीपीटीप तक वहां तक लेके जाता हूं आपको हाला कि रोड टैफिक के लिए बंद की हुई है बज्जस में आपको दिखाने के लिए कितना काम होगा तक यहां पर ही अपडेट करते हो और आपको लेके जा रहा हूं यहां तक कि और यह बैटे है यह अधाना जी बैटे है यहां पर आपा अधानाजी नमश्कार अधार कुछ अगे काम शुरू वा कूश आगा काम सुरू है कि क्या बाद आओए इस बार लेट कैसे होगा इक उसन पिछले चार पाज देन होगे तो उसके बाद क्यों काम शुरू नहीं हुआ और सब भागे अब ठीका इस देखें मैं आपको भी लेके जा रहा है यहां पर एक दो तीन चार पांच अब यह स्टील जो स्ट्रिक्चर है इसका ही रख दिया गया है यहां पर और इसके बाद यहां पर गड़र लॉंजिंग होगी यह गड़र लॉंजिंग करने से पहले यह स्टील रखा जाता है यहां पर और इसके उपर गड़र लॉंजिंग होती है जब गड़र लॉंजिंग होगी वह भी मैं आऊँ हूँ आपको दिखाओं माजरू यहां पर यह दिखे यहां पर काम चल रहा है अभी लगातार रेंगी दोस्तों यहां यहां तक कि अपडेट के लिए मैं इसके बाद आपको नेक्स अपडेट दूँगा इसके बाद बहुत अच्छा काम चल रहे हैं और बहुत जल्दी काम चल रहे हैं आपर अच्छा जी आप क्या देख रहे हैं यह गडर लंचिंग गयी गडर देखना है एंजी कैसे काम हो रहा है अच्छा बहुत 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 प्याइन काम हो अध्या गजा नहीं है इंसे दो मिला हूँ हुआ पहले मैं है यह हमारे अचल भागगे